Hello friends, interesting facts में आपका स्वागत है दोस्तो आज की हमारी news रहेगे दोस्तो कोवेट 19 का पहला वैक्सिन रेजिस्टर रहा है दोस्तो जो की एकदम बहुती बड़ी खुशकब है खबर यह सारे पुरे वर्ली के लिए दोस्तो आपके लिए मेरे लिए पुरे वर्ली की सुचा इस पर बात करेंगे दोस्तो पहला point यह दोस्तो first vaccine जो की COVID-19 का वस्त जो corona virus है दोस्तो इसका first vaccine रजिस्टर हुआ है रशिया में दोस्तो जो पुटिन है रशिया के प्रेजिडेंट इन्होंने live video conference में आके यह बात कही है दोस्तो और सबको बदाई दिये इस पर जो जो काम के सबको बदाई दिये और यह मतलब यह इतने confident है already इसका mass production करना चाहते हैं बस opposition के governments का इंतजार कर रहे हैं अब यह इतना confident है मतलब दोस्तो कुछ तो है इस दवाई में करके दोस्तो इससे पहले भी ढेर सारे दवाई आई दोस्तो मेरे को सही नहीं लगा पर आज इनकी news देखके मेरे को लगा सुचा यह आप तक पहुंचा देता हूं करके सब्चो दोस्तो इतना परेशान है समझो एक पूरा world परेशान है दोस्तो इस चीज़ को लेके सारी दुनिया परेशान है आप मैं सारे के सारे परेशान है दोस्तो किसी को सही तरीके से काम नहीं मिल रहा है किसी के पास पैसान एक खाने के वान दे तो इतना ज्यादा प्रॉब्लम चल रहा है दोस्तो इस चीज़ को लेके एक बार इसकी दवाई मिल जाएगी, सब के लिए सुकून हो जाएगा, दोस्तों, सब के लिए बेतर रहेगा, सारी दुनिया के, समझो, इनसानों के लिए एक बहुती बड़ी खुशखबरी रहेगी, समझो, पचास साल, सव साल फीचे चला गई है, इस चीज़ को लेके, अब एक बार इसकी दवाई मिल जाएगी, सब सही हो जाएगा, समझो, दवाई मिल गई तो, आज ही सही नहीं हो जाएगा, थोड़ा वक्त लगेगा, क्योंके इस समझो, पूरे वर्ल्ड में ये पहला पड़ा है, समझो, मौर दें 20 मिलियन केसे सहे दोस्तों इसके, तो सोचा ये आप तक पहुंचा देता हूं, करके, सोचो दोस्तो अब इन्हों ने ये भी काया है कि मास्ट प्रोडेक्शन करने के लिए तैयार है जो कि बहुत जल्द हम करने वाले बस opposition जो भी government से इनसे हमारे को permission मिल जाए तो हम लोग इस पे भी काम करेंगे करके कहा जा रहा है दोस्तो अब समझो दोस्तो अल्रेडी जो advanced face में है यही vaccine है जो अल्रेडी समझो 60 to 70 people पे अल्रेडी काम कर चुका है एकदम accurately काम कर चुका है बस थोड़े बहुत बंदों को बुखा रही थी जो कि एकदम normal बुखा रही थी उस पे भी दवाई दे दी गई करके कहा जा रहा है दोस्तो अब थोड़े बहुत opposition की गवर्मेंट से उन्होंने इस पे object किया दोस्तो यह सही नहीं सही तरीकिसे trial नहीं हुआ जो भी इनका केना है पर रश्या की गवर्मेंट 100% confident है दोस्तो एकदम सहीए करके अब क्या सही है क्या अगल है धीरे धीरे पता चलेगा दूस्तो क्योंकि वैक्सिन आज रेजिस्टर हुआ देना शुरू कर देंगे देर सारे वालिंटर्स आगे भी आये इसको लेने में तो देना धीरे शुरू कर देंगे दूस्तो जो की एकदम अब इधर पर बढ़ी चीज़ कही जा रही है दूस्तो अब फ्रेंच की गवर्मेंट भी टिक टॉक को इन्वेस्टिगेट करना चाहती है तो इस चीज़ को लेके हम भी सेफ सेफर साइड के लिए हम लोग भी चक कर लेते हैं यह क्या कर रहें करके जो भी इसके इनको लेकर हम लोग भी चक कर लेते हैं टिक टॉक सही कर रहें के नहीं करके तो इधर पर कहा जा रहा है दो अब फिलहाल फ्रेंच करना चाहती है अभी तक चालू नहीं कि सम्झो दोस्तो दूतीन दिन में चालू होने वाला है इन्वेस्टिगेशन पर आल्रेडी यू य यूरोप और डच इन्होंने इसका इंवेस्टिगेशन चालू कर लिया अल्र centrally को समझो जो भी डेता लेती है देती है क्यों लेती है देती है साही चीज़ पूछी जा रहे है और इस पर TikTok ने भी जवाब दिया है, हम लोग हाँ इसका चक चल रहा है, हम लोग भी इनके साथ cooperate कर रहे हैं, इनकी जो जो मांग है हम लोग भी पूरी कर रहे हैं, करके TikTok को भी कहना है दोस्तों, जो कि एक दम अच्छी न्यूस थी, सो चाहिए आप तक पहुंचा है दोस्तो समझो, इधर अच्छी बात है दोस्तों, अगर TikTok गलत निकली तो भी अच्छी बात है, सही निकली तो भी अच्छी बात है, मैं क्यों आपको एक्स्प्लेन करता हूँ, अगर गलत निकली तो हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि हमारा डेटा चुराया जाता है सारे के सारे पब्लिक डेटा चुरा ज попадता है, जो की हमारे लिए सेफ नहीं है, तो घलत निकल गी तो इस इन्वेस्टीगेशन में चांस ज्यादे बन जाएंगे इंडिया में वापसाने के, तो सचाया आप तक पहुंचआ जयता हो वस्तों से इसको खरीदने में डिशिशन लेनी पा रही है क्योंकि अब तक यह तक बाद негоडनेत बेज दो या फिर बैन लग जाएगा रहाए अब TikTok ने legal action लेने की बात किये अब समझो इन दोनों के आपस के बीच में मैं खरीद दूँगा, समझो Microsoft का यह करना है मैं खरीद लूँगा, तो मेरे लिए ज्यादी परेशा नहीं लग जाएगी अब मैं इसको खरीद भी लूँ इनके आपस के चक्कर में मेरा होल्ड में चला जाएगा, जो भी हमें अगर पैसा बर दूँगा जो भी है, मेरे लिए ज्यादी प्राब्लम हो जाएगी तो हम लोग इसको लेके सोच रहे है क्या करना है, कैसे करना है करके अब रही बात, इसका टिक टॉक क्या जवाब देगी अभी तक पता नहीं जुशेए इनका जवाब जैसे ही आएगा, मैं आद तक पहुचा दूँगा तो इस चीज़ को लेके Microsoft थोड़ा परेशान है तो डिसिशन लेनी पा रही है तो यह था था थो तो तीसरा पांट, sorry friends चोधा मैं टेकर हो दुस्तो, डेली पुलीस वांटेड बैन ओन टिक टॉक फार फेबरेवरी राइट्स बाइगर्मेंट इग्णोर्ड बड़ गवर्मेंट इग्णोर्ड अभी तर पे यह का जा रहा था थो देली की पुलीस फेबरेवरी के जो राइट्स होए थे उस पर से मतलब एक लेटर भेजा गया था Ministry of Affairs को एंट टेक्नोलोजी को इनको एक लेटर भेजा गया था तो इसलिए क्यूंके टिक टॉक को बैं करने का एक लेटर भेजा गया था तो इस चीज़ को लेके डेली पुलीस ने एक लेटर भेजा था मिनिस्ट्री आफ अफ़ेश को तो इसको बैं कर दो करके समझे होने से पहले की स्टोरी है आज इसको न्यूस पेपर में डाला गया जोसो सारी डीटेल के साथ तो इस चीज़ को लेके इन्होंने बैं का ओडर भेजा था पर गवर्मेंट ने इसको इगनोर कर दिया था मार्च में यह फेबरेवरी के राइट जो है इसको पूरे का पुरा एंविस इंस्टेगेशन करके मार्च में एक लेडर भेजा गया था गवर्मेंट को और गवर्मेंट ने इसको इगनोर कर दिया था तुरं से समझो दो तीन दिन में इसको इगनोर कर दिया गया था उसके बाद पर बैन लगा पर उस चीज़ को लेके बैन नहीं लगा जोस्तों अब तो यह थी दोस तो हमारी वीडियो देखने के लिए दन्यवात फ्रेंग्स बाई मैं ऐसे धेर सारे वीडियो आपने कों के लिए लाता रहूँ